ऑरंगाबाद में नक्सलियों के खिलाफ चलाए जा रहे सर्च ऑपरेशन के तहत पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। पाँच ऐसे नक्सली जिनकी तलाश पुलिस को काफ़ी समय से थी, उन्हें गिरफ़्तार किया गया है। सभी नक्सली एक बड़ी योजना को अंजाम देने की फिराक में थे। नक्सलियों के खिलाफ सर्च अभियान में पुलिस को कामयाबी। भाकपा माओवादी के पाँच नक्सली गिरफ़्तार। एक देसी कट्टा, तीन कारतूस, पाँच मोबाइल नकदी बरामद। मोबाइल टावर को उड़ाने की थी योजना। बिहार के औरंगाबाद ज़िले के देव थाना अंतर्गत भंडारी गाँव में स्थानीय पुलिस और सीआरपीएफ की टीम ने संयुक्त रूप से छापामारी कर प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के पाँच सक्रिय सदस्यों को गिरफ़्तार किया है। गिरफ़्तार माओवादी में अरुण जय यादव उर्फ़ मृत्युंजय यादव, हरिहर यादव, प्रदीप विश्वकर्मा, नंदू यादव और सुदामा यादव शामिल हैं। पुलिस के मुताबिक अरुण जय यादव पड़ोसी राज्य झारखंड के पलामू ज़िले के हरिहरगंज थाना अंतर्गत लंगुराही गाँव का निवासी है। हरिहर यादव और प्रदीप विश्वकर्मा पलामू ज़िले के हुसैनाबाद थाना अंतर्गत सांड गाँव के निवासी हैं। जबकि नंदू यादव और सुदामा यादव औरंगाबाद के ढिवरा थाना अंतर्गत मुरारपुर गाँव के निवासी हैं। नक्सलियों के पास से एक देसी कट्टा, तीन कारतूस, एक मोटरसाइकिल, बीस हज़ार रुपए नगद, पाँच मोबाइल फ़ोन और भारी मात्रा में खाद्य सामग्री बरामद की गई है। भंडारी गाँव में इकट्ठा हुए इन माओवादियों की मोबाइल फ़ोन टावर को ध्वस्त करने की योजना थी।
रोड जलाने का या कहीं जो काम चल रहा है मशीनें जलाने की इनकी योजना थी, जिसको, जिस पे तुरंत कार्रवाई करते हुए जिला पुलिस एवं सीआरपीएफ ने इनको गिरफ्तार किया है और उनके एक योजना को विफल किया है।
पाँच नक्सलियों की गिरफ्तारी एक बड़ी कामयाबी है। नक्सली जो किसी भी बड़ी योजना को अंजाम दे सकते थे, लेकिन पुलिस ने उनके मंसूबों को ध्वस्त कर दिया और पहुँचा दिया सलाखों के पीछे।
लेकिन अब नक्सली लोगों के लिए, सरकार के लिए एक बड़ी समस्या बनते जा रहे हैं। नक्सलियों की तादाद इतनी बढ़ गई है कि सरकार नक्सलियों से निपटने में नाकामयाब साबित होती दिख रही है और नक्सली आए दिन किसी न किसी बड़ी योजना को अंजाम दे रहे हैं। गुनाह के लिए औरंगाबाद से दीनानाथ मौआर की रिपोर्ट।
आप हमारे चैनल को YouTube पर सब्सक्राइब कर सकते हैं News India निम्स पर। इसके अलावा आप ट्विटर पर भी हमें News India 17 पर फॉलो कर सकते हैं। फेसबुक पर आप News India dot NIMS यूनाई पर हमें लाइक कर सकते हैं।